दोस्तों STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं मुगल सल्तनत में अकबर के आखिरी क्लास को लेकर। जी हां दोस्तों, इसके पहले हमने आपको क्लास दिया था, बाबर से संबंधित सारे सवालों पर चर्चा किया गया, हुमायूं से संबंधित चर्चा किया गया और अकबर का एक पार्ट आपको पढ़ा दिया गया। आज हम अकबर का दूसरा पार्ट कवर करने वाले हैं, ठीक है। याद रखिएगा आज हमारा अठहत्तरवां दिन है, यानी पीछे आपकी सतहत्तर क्लास कंप्लीट करा दी गई, पूरे के पूरे तेईस सौ सवाल कंप्लीट हो गए। देखिए मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि धीरे धीरे हजार, दो हजार, तीन हजार, पांच हजार सवाल तक दोस्तों हम लोग आ जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। और देखिए अगर आप सीरीज से जुड़े हैं तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी विषय पर अच्छी बन पा रही होगी। और एक चीज और कहना चाहूंगा, बहुत सारे बच्चे इस सीरीज से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे एजुकेटर हैं जो आपको मिर्च मसाला लगाकर, तगड़ा वाला मसाला लगाकर आपको क्लास देते हैं, जो इंपॉर्टेंट है केवल उतना बता के चले जाते हैं, पूरे सिलेबस की बात नहीं करते, जबकि STUDY91 पर ऐसा नहीं। STUDY91 आपको एक एक टॉपिक पर दोस्तों क्लास देता है, क्योंकि सभी टॉपिक आपके परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पिछले पैंतालीस लेक्चर, अठहत्तर में से पैंतालीस लेक्चर हमारे प्राचीन इतिहास से संबंधित हैं। उसके आगे छियालीस नंबर से लेकर आज हम अठहत्तरवीं क्लास तक आ चुके हैं, जब मध्यकालीन भारत के इतिहास की चर्चा कर रहे हैं। इस सीरीज से अगर आप जुड़े रहेंगे तो धीरे धीरे मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास भी आएगी दोस्तों, सामने वर्ल्ड हिस्ट्री भी आएगा, इंडियन ज्योग्राफी भी आएगा, वर्ल्ड ज्योग्राफी भी आएगा और धीरे धीरे आपका सभी टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो क्यों नहीं इस सीरीज के साथ जुड़ा जाए। अच्छा ध्यान दीजिएगा, आज हमारा क्वेश्चन नंबर तेईस सौ ग्यारह से लेकर के तेईस सौ चालीस तक के सवालों पर चर्चा करने वाले हैं। कुछ ऐसे सवाल जो आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं बार बार, जैसे कि अकबर ने किसको Amir-Ul-Umra ki Upadhi दिया था, किसी यह उपाधि किसे अकबर ने दिया था, बहुत कम बच्चे से जानते हैं, तो आपको बताना है। अकबर ने किस वर्ष काबुल पर विजय किया था, वहां पर काबुल पर किसका शासन चल रहा था, ये सारे क्वेश्चन आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं। हल्दी घाटी युद्ध के बाद Maharana Pratap ने अपनी राजधानी कहां बनाई? बच्चे बच्चों को पता है कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया दोस्तों, पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़ा गया, अकबर और Maharana Pratap के बीच में लड़ा गया, लेकिन किसी को नहीं पता कि उसके बाद राजधानी कहां बनी। तो इस तरह के बहुत सारे सवाल हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो क्यों ना इन सवालों पर एक बार चर्चा किया जाए। ध्यान दीजिएगा, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारे विषय के लिए फाउंडेशन बैच लॉन्च किए गए हैं। इन फाउंडेशन बैच को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो हमारे नंबर पर संपर्क करिए। इस नंबर के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा कि कब, कहां, कैसे, कौन सी बैच लॉन्च हो रही है, जहां पे आप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए सीधे आते हैं अपने सवालों पर, और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल यहां से शुरू होने चल रहा है। याद रखिएगा आज हमारा अठहत्तरवां लेक्चर है और क्वेश्चन नंबर तेईस सौ ग्यारह, तेईस सौ सवाल पूरे हो चुके हैं। तेईस सौ ग्यारह से लेकर के तेईस सौ चालीस तक के सवालों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं और आज हमारा अकबर का दूसरा लेक्चर है। पहला सवाल लिख रहा है दोस्तों कि हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो पहला सवाल यहां से यह बनता है दोस्तों कि हल्दी घाटी के युद्ध कब लड़ा गया, तो एक सवाल यह आ सकता है परीक्षा में, याद रखेगा पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़ा गया, ठीक है। अच्छा किसके साथ लड़ा अकबर ने, तो याद रखेगा मुगलों का सेनापति कौन था, तो अब मैंने आपको बताया था कि राजस्थान का ही राजा था Man Singh. अगर Man Singh ना होता तो अकबर राजस्थान के राजाओं को हरा नहीं पाता। तो याद रखेगा Man Singh यहां पर दोस्तों लड़ने गया था। अच्छा, यहीं पर दोस्तों मैं बात कर दूं, ये लड़ाई किसके साथ हो रही थी? तो राणा प्रताप के साथ हो रही थी। किसके साथ? राणा प्रताप जी के साथ हो रही थी। और राणा प्रताप का सेनापति दोस्तों कौन था? तो याद रखेगा हाकिम खां। कौन था दोस्तों? हाकिम खां सूर। जी हां दोस्तों, हाकिम खां सूर ये राणा प्रताप के साथ लड़ रहे थे। और अकबर की तरफ से कौन लड़ रहा था? तो Man Singh लड़ रहा था, याद रखेगा। अच्छा, Maharana Pratap किस वंश से बिलोंग करते हैं दोस्तों? तो याद रखेगा सिसोदिया वंश से। किससे दोस्तों? आ, किस वंश से बिलोंग करते हैं? तो याद रखेंगे, परीक्षा में आता सवाल तो बताएगा, ये सिसोदिया वंश से बिलोंग करते थे। तो अगर आपसे पूछे सवाल कि अकबर के अकबर की तरफ से सेना का नेतृत्व किसने किया था हल्दी घाटी युद्ध में जो लड़ा गया था पंद्रह सौ छिहत्तर में, तो आपका जवाब क्या आएगा दोस्तों? सीधा सीधा आप जवाब दीजिएगा Man Singh. क्या जवाब देंगे आप? Man Singh. अच्छा, कभी कभी दोस्तों परीक्षा में क्योंकि एबीसीडी का ऑप्शन देता है, चार ऑप्शन आपके सामने होता, मान लीजिए परीक्षा में ये Man Singh वाला ऑप्शन ना दिया तो आप क्या करेंगे? देखिए, चाहे Man Singh ऑप्शन देगा और Man Singh नहीं दिया ना तो एक, एक नाम और मिलेगा आपको, Asaf Kha. क्या मिलेगा दोस्तों? क्योंकि अकबर की सेना से दो महत्वपूर्ण व्यक्ति इस हल्दी घाटी के युद्ध में शामिल हुए थे। एक तो Man Singh था, Man Singh का नाम तो हर किसी के जबान पर रटा है, लेकिन यहां पर Asaf Kha का नाम दोस्तों बहुत सारे बच्चों को नहीं पता, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे बन जाता है और इस सवाल को भी आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। इतना सवाल दोस्तों इस सवाल से बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा हल्दी घाटी युद्ध के बाद Maharana Pratap ने अपनी राजधानी कहां बनाई? देखिए पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर के समक्ष कभी Maharana Pratap जी ने आत्मसमर्पण नहीं किया, ठीक है, याद रखेगा। उस लड़ाई को, उस लड़ा, इस हल्दी घाटी युद्ध के बाद Maharana Pratap जो थे ये पहाड़ों के बीच चले गए और अकबर उन्हें ढूंढ भी नहीं पाया कि वो कहां गायब हो गए, ठीक है। इसके बाद Maharana Pratap ने अपनी राजधानी कहां बनाई दोस्तों? तो याद रखेगा उस जगह का नाम है Chavand. क्या नाम है दोस्तों? Chavand. या परीक्षा में दोस्तों Chavand लिखता है। देखिए जैसे आप राजस्थान की तरफ जाएंगे तो पानी को पाड़ी लिखा जाता है, राठौर को राठौड़ कहा जाता है, ठीक है। उसी तरह से Chavand को एक और नाम मिलेगा छावंद, ठीक है। तो घबराइएगा मत परीक्षा में, चाहे Chavand दे दे चाहे छावंद दे दे, परेशान नहीं होना है। सीधा सीधा आपसे राजधानी पूछा है तो राजधानी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल, अकबर ने किस वर्ष इबादत खाने की स्थापना किया था? Ibadat khana मैंने बताया था दोस्तों, पिछले लेक्चर में भी चर्चा हो चुका है। Ibadat khana एक ऐसा स्थान था जहां पर लोग इबादत करते थे, यानी सभी धर्मों के लोग वहां पर आते थे, अपने अपने भगवान की, अपने अपने धर्म की जो उनके गुरु होते थे उनकी इबादत किया जाता था। लेकिन जब इसकी स्थापना किया गया था तब वहां पर सभी के आने की अनुमति नहीं थी, अनुमति बाद में मिली है। शायद पिछले वाली क्लास में मैंने कुछ अलग बोल दिया था, पंद्रह सौ इक्यासी बोल दिया हूं क्या, मुझे जहां तक याद आ रहा, आप थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। इबादत खाने का स्थापना अकबर ने कब किया था दोस्तों? तो पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया था, ठीक है। कब किया था? पंद्रह सौ पचहत्तर। ये वाली लड़ाई छिहत्तर में हुई है और इबादत खाने का स्थापना कब हुआ दोस्तों? पंद्रह सौ पचहत्तर में। एक सवाल और याद रखेगा, सभी धर्मों के लोगों को जो अनुमति मिली थी दोस्तों आने की, वो कब मिला था? तो याद रखेगा 1578 ईस्वी मिला था। पता नहीं क्यों मेरा मन ऐसा लग कह रहा है कि पिछली क्लास में शायद मैंने 1581 बोल दिया, एक बार आप करेक्ट कर लीजिएगा। सही क्या है दोस्तों, 1575 और 1578, ठीक है। 1575 में स्थापना हुआ इबादत खाने की और 1578 में सभी धर्मों के लोगों को अनुमति दे दिया गया कि सभी धर्मों के लो, लोग जो हैं वो इबादत खाने में आ सकते हैं, अपनी अपनी इबादत कर सकते हैं। अच्छा, मजहर की घोषणा कब किया था अकबर में? तो याद रखेगा वो पंद्रह में किया था, ठीक है, 1579 में, याद नवासी नहीं उन्यासी, उन्यासी, ठीक है, उन्यासी में किया था। पंद्रह सौ उन्यासी में मजहर की घोषणा किया था। मजहर क्या था दोस्तों? तो मजहर कहा जाता है एक ऐसा, एक ऐसी घोषणा, एक ऐसा पत्र दोस्तों या आदेश कह सकते हैं अकबर के द्वारा लाया गया जिसमें उसे सर्वोच्च मान लिया गया, यानी जो अकबर कहेगा वही सर्वोच्च मान लिया गया, ठीक है, मान लिया जाता था, ऐसा कहा गया, ठीक है। और इसको बनाया किसने था, इसका प्रारूप किसने तैयार किया था? तो मुबारक शाह ने तैयार किया था। उस सवाल को भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल दे रहा दोस्तों, अकबर ने किस वर्ष काबुल पर विजय प्राप्त किया था? दोस्तों ये सवाल भी पुराना सवाल है, पिछली क्लास में मैंने अब चर्चा किया था कि शुरुआत में पंद्रह सौ सात आठ के दौरान अकबर के दादा ने, यानी कौन है उनके दादा, याद रखेगा बाबर ने काबुल पर दोस्तों हमला किया था, आक्रमण किया था और काबुल को अपने नियंत्रण में किया था और वहीं से दोस्तों एंट्री किया था भारत की तरफ। और बाद में चल के अकबर आता है तो ये काबुल की विजय करता है। और कब करेगा दोस्तों? तो पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में दोस्तों इसने काबुल पर विजय प्राप्त किया, ठीक है। अच्छा, उस समय काबुल का राजा कौन था दोस्तों? तो Hakim Mirza राजा था। क्या नाम है दोस्तों? Hakim Mirza दोस्तों वहां का राजा था, जो हमला करने के बाद क्या हुआ दोस्तों? भाग गया। क्या हो गया दोस्तों? भाग गया, यानी अकबर के सामने खड़ा नहीं पाया दोस्तों, वो मैदान छोड़ करके भाग गया। अगला सवाल देखिए, अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य, जैनाचार्य का मतलब क्या होता है? जैन धन आचार्य, बराबर जैनाचार्य, ठीक है, दीर्घ संधि दिख रहा है आपको। तो जैन धर्म के बहुत महान, बहुत प्रसिद्ध आचार्य थे, इनका नाम था Hari Vijay Suri. Hari Vijay Suri जी को अकबर ने कौन सी उपाधि दी थी? यह सवाल परीक्षा में बार बार आता है, तो याद रखेगा Jagatguru ki Upadhi. क्या मिला था दोस्तों? जगत, जगत गुरु, चाहे जगत गुरु कहिए चाहे जगत गुरु कहिए, वैसे तो सही पूछेंगे क्या है दोस्तों तो मैं कहूंगा जगत गुरु सही है, जगत गुरु नहीं होता है, जगत गुरु होता है, ठीक है। संधि का नियम आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, नहीं पता है तो फिर कोई बात ही नहीं, एक बार आपको मेहनत करना चाहिए, ठीक है। जैसे जगन्नाथ होता है ना, नियम चेंज होते हैं, पहला का तीसरा है, पहला का पांचवां अक्षर चेंज हो जाता है, यह व्यंजन संधि का नियम यहां पे लगता है, तो जगत गुरु यहां पर होगा, याद रखेगा, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है कि अकबर ने किस वर्ष उड़ीसा पर विजय किया था? जी हां दोस्तों, उड़ीसा पर विजय से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा, पिछली क्लास में हम लोगों ने चर्चा किया था कि अकबर ने बिहार और बंगाल की विजय कब किया था? बिहार और बंगाल विजय दोस्तों कब किया था? तो बताया था आपको पंद्रह सौ पचहत्तर छिहत्तर के दौरान, बताया था ना, थोड़ा लंबा समय लग गया था। पंद्रह सौ पचहत्तर छिहत्तर के दौरान अकबर ने कहां पर किया था? बंगाल और बिहार पर दोस्तों विजय प्राप्त किया था। उस समय बंगाल बिहार का शासक कौन था दोस्तों? तो दाऊद खां था। कौन था दोस्तों? दाऊद खां वहां का शासक था, इसे भी याद रखेंगे। अभी जो सवाल पूछ रहा है उड़ीसा से पूछ रहा है, उड़ीसा वाली विजय दोस्तों कब प्राप्त किया इसने? तो याद रखेगा पंद्रह सौ नब्बे इक्यानवे ईस्वी के दौरान इसने उड़ीसा की विजय किया है। और उड़ीसा का शासक कौन था दोस्तों? तो निसार खां। उड़ीसा में कौन था? निसार खां। ठीक है, देखिए सवाल कैसे भी पूछ सकता है, सवाल कैसे भी पूछ सकता है, दाऊद खां को लेके भी पूछ सकता है, निसार खां को लेके भी पूछ सकता है, सन को लेके पूछ सकता है। इस तरह के सवाल आते रहते हैं परीक्षा में। आप पेपर उठा के देखो। देखिए जब आप मेरी क्लास अटेंड करते हो तो मेरी कोशिश यही होती है कि पूरे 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 चैप्टर में जितनी भी काम की चीजें हैं उनको निचोड़ करके आपको दे दिया जाए, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कहां कब हमला हुआ। और देखिए अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि एनसीईआरटी में बहुत कुछ चेंज किया गया। क्या चेंज किया गया, कब पैदा हुआ है मायने नहीं रखता, प्रशासन मायने रखता है, शासन मायने रखता है, धार्मिक आर्थिक सामाजिक नीतियां मायने रखती है। और आप मेरी क्लास खोल के देख लीजिए, डे वन से लेकर आज जो आप अठहत्तरवीं क्लास अटेंड कर रहे हैं, इसके बीच में मैंने हर एक सल्तनत में प्रशासनिक, धार्मिक, आर्थिक, सामाजिक व्यवस्थाओं के बारे में पढ़ाया है, बहुत ढंग से पढ़ाया है। आप देखिए पिछली क्लास मेरी, ये तो मुगल काल चल रहा है ना, इसके पहले सल्तनत काल जो चला, आप वहां जाके देखिए, आपको वहां भी क्लासेस मिल जाएगा। मुगल क्लास काल जब समाप्त होगा तो यहां भी हम दोस्तों आगे चर्चा करेंगे कि धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक स्थितियां कैसी थी, उनके बारे में चर्चाएं होंगी। ठीक है, अभी क्योंकि अकबर के समय में बहुत सारे राज्यों पर कब्जा किया गया था, बहुत सारे राज्यों को जीता था अकबर ने, तो वहां से बहुत सारे सवाल बनते हैं, इसीलिए पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तो एक बार यहां पर भी आप ध्यान दीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा अकबर ने किस वर्ष अफगानों से बलूचिस्तान हासिल किया? जी हां दोस्तों, अफगानों से, अफगानों से क्या हासिल कर लिया दोस्तों? बलूचिस्तान हासिल कर लिया था। ये आ, कब अकबर ने कब हासिल किया? तो इसके लिए दोस्तों आपको सीक्वेंस से चीजें याद रखनी पड़ेंगी। देखिए जैसे अकबर ने काबुल विजय कब किया दोस्तों? अभी पीछे मैंने बताया दोस्तों, अकबर ने काबुल विजय, काबुल और उड़ीसा को लेकर के लोगों के मन में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होता है, तो मैं एक ट्रिक देना चाहूंगा यहां पर। देखिए उड़ीसा जब पढ़ते हैं दोस्तों तो पंद्रह सौ इक्यानवे बानवे पढ़ते हैं। जी हां दोस्तों, और यहीं पे दोस्तों जब उड़ीसा की बात आ गई तो लगे हाथ आप बंगाल बिहार को भी दोहरा लो। ठीक है, बंगाल प्लस बिहार को भी आप दोहरा लो। बंगाल बिहार कब था दोस्तों? तो पंद्रह सौ पचहत्तर और छिहत्तर लिखेगा। ठीक है, अच्छा छिहत्तर इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हल्दी घाटी के दोस्तों इसी समय लड़ा गया था, वो याद रखेगा। काबुल वाला कब है दोस्तों? तो काबुल वाला पंद्रह सौ इक्यासी है। यहां देखिए इक्यासी, यहां देखिए इक्यानवे। अब ऐसे सीक्वेंस से जब पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा। पहली वाली लड़ाई कब हुआ था दोस्तों? तो आपको पता होगा पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। जी हां, पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में मालवा के विरुद्ध अकबर ने पहली लड़ाई लड़ी थी, उसको भी ध्यान रखेगा। अब आपसे पूछ रहा है, देखिए यहां काबुल को होते हुए यहां बलूचिस्तान नहीं गया। देखिए इक्यासी के बाद आपको लगेगा कि बलूचिस्तान गया होगा, बट ऐसा नहीं दोस्तों, बलूचिस्तान बाद में गया, काबुल तक गया। अगर अफगानिस्तान गया था तो बलूचिस्तान है कहां पर? पाकिस्तान में।
पाकिस्तान में इस्लामाबाद ऊपर की तरफ है, दक्षिण की तरफ आएंगे तो वहां आपको क्या मिल जाएगा, बलूचिस्तान हो जाएगा। लेकिन वहां उस समय लड़ाई नहीं किया, ये लड़ाई बाद में होती है, ठीक है। इसी तरह से आपको याद रखना है, वरना कंफ्यूज जाएंगे। इक्यासी में हुआ और यहां गया पंचानवे में। कब गया दोस्तों, पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में। देखिए लगभग चौदह पंद्रह सौ, चौदह पंद्रह साल का डिफरेंस है दोस्तों। और इस काबुल को जीतने के बाद काफी बाद में दोस्तों बलूचिस्तान को जीता है, याद रखेगा। और खुद नहीं गया था, ये अकबर का एक सेनापति था मीर मासूम, उसको भेजा था अकबर ने। फाउंडेशन बैच में आएंगे तो हम चर्चा करेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है कि अकबर ने किस वर्ष कांधार पर विजय प्राप्त किया। ये कांधार कहां पड़ता है दोस्तों, तो कांधार है अफगानिस्तान में। देखिए कांधार अफगानिस्तान में है और अफगानिस्तान में दोस्तों आपका काबुल था। काबुल को पहले जीत लिया है पंद्रह सौ इक्यासी में, और वहीं बगल में कांधार था, उसको छोड़ दिया है। कांधार को बाद में जीतेगा। कांधार को कब जीता, जब दोस्तों इसने अफगानों से बलूचिस्तान जीता ना, तब जाके कांधार को जीता, यानी पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में जाकर के इसने कांधार को जीता है। तो ये सीक्वेंस थोड़ा सा आपको बिठाना पड़ेगा और याद रखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा अकबर ने किस वर्ष दक्षिण भारत के Khandesh पर विजय प्राप्त किया। अभी तक तो अकबर की लड़ाइयां उत्तर भारत से चल रही थी, कहां से चल रही थी, उत्तर भारत से चल रही थी, लेकिन अब अकबर की लड़ाई दोस्तों दक्षिण भारत से चलने जा रही है। एक लड़ाई गोंडवाना से लड़ा था, जहां पर मैंने बताया था आपको रानी दुर्गावती के बारे में, याद होगा ना, पिछली क्लास में चर्चा किया। अरे भाई इतना जल्दी भूल जाएंगे तो काम कैसे चलेगा, मेहनत करिए, कोशिश करिए इसको लिखने का। मैं तो पीडीएफ आपको देता ही हूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाकर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन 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 थोड़ा ध्यान दीजिए, आप पीडीएफ के भरोसे मत रहा करिए, जब इसे आप कॉपी पे लिखेंगे ना तो आपकी तैयारी और अच्छी हो जाएगी। और परीक्षा के टाइम खाली एक सरसरी निगाह से आप देखिएगा, सब कुछ आपको याद हो जाएगा। चलिए यहां पर आ जाइए, लिख रहा किस वर्ष दक्षिण भारत के Khandesh पर दोस्तों विजय किया था, तो यह विजय दोस्तों कब किया गया था अकबर के द्वारा, पंद्रह सौ इक्यानवे में। अच्छा एक कल्पना करो, जब मैं इस चीज को पढ़ रहा था तो मैंने सोचा कि आप सोचो कि बलूचिस्तान कहां पर है, उत्तर में, वो भी उत्तर ही छोड़ो, उत्तर में पाकिस्तान आओ, इस्लामाबाद से नीचे की तरफ जाओ, या आप कह सकते हैं कि राजस्थान से सीधा पाकिस्तान के तरफ बढ़ेंगे तब आपको वहां मिलेगा बलूचिस्तान। बलूचिस्तान को जीता है ग्यारह सौ, सॉरी पंद्रह सौ पंचानवे में, पंद्रह सौ पंचानवे में। उसके पहले पंद्रह सौ इक्यानवे में कौन सी लड़ाई लड़ी थी, ये आपका यहां हो गया उड़ीसा वाला। उड़ीसा एक तरफ है, सोचो इक्यानवे में कहां, पंचानवे में कहां, और फिर से दोबारा इक्यानवे कहां, यानी एक त्रिभुज जैसा आकृति आपको नहीं दिख रहा है। बलूचिस्तान यहां रख लो, उड़ीसा यहां रख लो और Khandesh यहां रख लो, देखो कैसे लड़ाई हो रही है, ठीक है। इतने आ, आ, उस समय कोई ट्रेवल का साधन तो था नहीं भाई, हाथी घोड़े और रथों के माध्यम से लड़ाइयां होती थी, कोई ऐसा तो था नहीं कि जहाज है, ट्रेन है, गाड़ियां हैं, फटाफट अकबर कहीं चला जाए। लेकिन सोचो कितनी विशाल सेना रही होगी कि एक साथ दो दो जगह लड़ाइयां चल रही। आप कल्पना करो, Khandesh दक्षिण में है, इक्यानवे में लड़ाई चल रही है, उड़ीसा में भी इक्यानवे में लड़ाई चल रही है। आप कल्पना करो, एक तरफ Maharana Pratap से लड़ने के लिए Man Singh को भेजा गया पंद्रह सौ छिहत्तर में, और पंद्रह सौ छिहत्तर में ही ये कहां लड़ रहा है, ये बंगाल बिहार विजय कर रहा है। देखो पंद्रह सौ पचहत्तर छिहत्तर है कि नहीं, आप समझो ना कि कितनी बड़ी लड़ाई ये चल रही है। एक तरफ अकबर बैठकर की Ibadat khana की स्थापना कर रहा है, 1575 में कह रहा है कि लोग आए इबादत खाने में पूजा पाठ करने, दूसरी तरफ लड़ाई चल रहा है। क्या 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 सेंस उसका देखो कहां चल रहा है, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। और ये जो लड़ाइयां हुई है ना, कोशिश करें इसको सीक्वेंस से नोट करने का। मैं थोड़ा सीक्वेंस में आपको इसलिए नहीं दे रहा हूं कि सीक्वेंस में देने लगूंगा तो आप रटने लगेंगे, रटना नहीं है आपको, ऐसे आगे पीछे दे, दिया जा रहा है ताकि आपको याद रहे। एक सवाल और पूछ सकता है, Khandesh पर किसका शासन चल रहा था, तो याद रखेगा अली का शासन था। Khandesh पर किसका था शासन? अली का था। जैसे पीछे आपने पढ़ा ना, ठीक है, कि बिहार में किसका शासन था? दाऊद खां का। उड़ीसा में किसका शासन था? निसार खां का। और गोंडवाना में किसका शासन था? आपके दुर्गावती का। मालवा में किसका शासन था? बाज बहादुर का, ठीक है। उसी तरह से आपको चीजें याद रखना है। यहां अली का शासन था, कहां पर दोस्तों हम बात करें Khandesh की। और ये लड़ाई कब लड़ी गई? पंद्रह सौ इक्यानवे में ये लड़ाई लड़ी गई, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा Dakshin ka Pravesh Dwar किस स्थान को माना जाता है? दक्षिण का कहने का मतलब क्या दोस्तों? दक्षिण कहने का तात्पर्य यहां दक्षिण भारत से, ठीक है। अभी तक तो ज्यादातर लड़ाइयां दोस्तों उत्तर भारत में अकबर ने लड़ा था, उत्तर भारत में प्लस दोस्तों उधर बंगाल, बिहार, उड़ीसा तक, और इधर जाके काबुल तक, बलूचिस्तान तक, कांधार तक, यहां तक की लड़ाई अकबर ने लड़ा था। अब अकबर दक्षिण की तरफ जा रहा था और दक्षिण की तरफ दोस्तों उसने Khandesh को विजित कर लिया था। ये जो Khandesh आपने पढ़ा, जहां का शासक कौन था दोस्तों? अली था, ठीक है। अली कौन था दोस्तों? अली यहां का क्या था? शासक था। जब अकबर ने इस Khandesh को विजित कर लिया पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, तब जाकर के कहा जाता है कि यह दक्षिण का प्रवेश द्वार था। अब अकबर दक्षिण की तरफ भी हमला कर सकता था, दक्षिण भारत के राज्यों को भी अकबर जीत सकता था, ठीक है। आगे बढ़िए। लिख रहा अकबर ने किस वर्ष दौलताबाद पर विजय प्राप्त किया? दौलताबाद तो दोस्तों बड़ा इंटरेस्टिंग जगह रहा है दक्षिण भारत में दोस्तों दौलताबाद, और इस पर विजय कब प्राप्त किया? ये दोस्तों विजय किया अकबर ने पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। अच्छा ये इंपॉर्टेंट क्यों दोस्तों? आपने एक रानी का नाम सुना होगा, देखिए दो तीन रानियों के साथ अकबर की लड़ाई रही, ठीक है। एक रानी तो रानी दुर्गावती थी, ठीक है, जो गोंडवाना की शासिका थी, ठीक है, उनसे लड़ाई लड़ा। एक रानी और थी मालवा से संबंधित है, रानी रूपमती, लेकिन उनके हस, उसके पति, उसके प्रेमी से लड़ाई हुआ था, बाज बहादुर उसका प्रेमी था, ठीक है। और अकबर चाहता था कि रूपमती से मेरा विवाह हो जाए, ठीक है। और उस सारी कहानी मैंने आपको पीछे क्लास में बताया, आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो एक और रानी थी, हालांकि रानी से डायरेक्ट लड़ाई नहीं हुआ। और यहां पर दोस्तों आप नाम सुने होंगे Chand Bibi का, सुने थे कि नहीं नाम? मैंने पिछली क्लास में बताया था, आप जाके पढ़िए Chand Bibi. तो दौलताबाद पर किसका शासन चल रहा था दोस्तों? Chand Bibi का शासन चल रहा था। और Chand Bibi से भी पंद्रह सौ निन्यानवे में अकबर ने लड़ाई लड़ी है, याद रखिएगा। खुद नहीं जाता था, बताया आपसे बार बार कि अपनी सेना को भेजता था, अपने सेनापतियों को भेजता था और उसके माध्यम से लड़ाई होता था। अकबर ने किस वर्ष अहमदनगर पर विजय प्राप्त किया? जहां दोस्तों अहमदनगर, जो कि दक्षिण भारत में दोस्तों आपने पढ़ा होगा कि पांच छोटे छोटे राजवंश चलते थे, जैसे अहमदनगर का नाम सुना होगा आपने, गोलकुंडा का नाम सुना होगा, बरार का नाम सुना होगा, बीदर का नाम सुना होगा, ठीक है। और और कौन सा छूट रहा है एक ना, कौन कौन सा? गोलकुंडा हो गया, बरार हो गया, बीदर हो गया, बीजापुर हो गया, ठीक है, और अहमदनगर हो गया, पांच हो गया, ठीक है। बहमनी साम्राज्य जो था ना, ये पांच खंडों में टूट गया था, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। दक्षिण भारत में दो बड़े राजवंश चलते थे, एक बहमनी साम्राज्य था और एक विजयनगर साम्राज्य था। दोनों के बारे में आपको अच्छे से पढ़ाया हूं, आप जाके वीडियो देख सकते हैं। किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन हो ना, मैं कर रहा हूं आपकी, अगर STUDY91 पे आपको वीडियोज नहीं मिलते, आप टॉपिक का नाम डालो, आप कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहते हो, अहमदनगर डालो, अहमदनगर STUDY91 video आपको मिल जाएगा। आप डालो बरार STUDY91 आपको वीडियो मिल जाएगा। आप डालो बीदर STUDY91 आपको वीडियो मिल जाएगा। आप जो पढ़ना चाहते हो, आप पढ़ना चाहते हो बहमनी के बारे में लिखो बहमनी STUDY91 video मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको जो कुछ भी टॉपिक पढ़ना हो आप वहां जाइए, नाम लिखिए, साथ में STUDY91 लिखिए, निश्चित रूप से दोस्तों वीडियो आपके सामने होगा। अच्छा, यहां पे जो सवाल पूछा है, चलिए जल्दी से इसका जवाब दीजिए। अकबर ने किस वर्ष अहमदनगर पर अपना विजय प्राप्त किया था? तो ये लड़ाई अकबर ने लड़ा था सन 1600 ईस्वी में। कब लड़ा था दोस्तों? सन 1600। भाई जब दक्षिण भारत में एंट्री खुल जाएगी तभी तो जाएगा। और अहमदनगर का शासक दोस्तों कौन था? तो याद रखेगा, अहमदनगर का शासक था बहादुर शाह। कौन था दोस्तों? बहादुर शाह दोस्तों यहाँ का शासक था, ठीक है। उससे अकबर ने लड़ाई लड़ी थी, इसको भी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। Chand Bibi कहाँ की रहने वाली थी दोस्तों? तो Chand Bibi के साथ दौलताबाद के लिए लड़ाई किया था और अहमदनगर के लिए बहादुर शाह से लड़ाई किया था, गोंडवाना के लिए दुर्गावती से लड़ाई किया था और Khandesh पर लड़ाई किया था अली के साथ, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप याद रखेंगे। एंट्री कहां से होती है? तो Khandesh से होती है पंद्रह सौ इक्यानवे में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और उसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ता चला जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा अकबर ने किस वर्ष Asir Garh पर विजय प्राप्त किया? कहा जाता है दोस्तों Asir Garh पर विजय प्राप्त करना यह सोने की कुंजी इसको कहा जाता था, मतलब बहुत बड़ा खान था कह सकते हैं। सोने की कुंजी कहने से तात्पर्य क्या है कि अकबर इस किले को जीतकर या Asir Garh को जीत करके सोने की कुंजी प्राप्त कर लिया था। इसका मतलब क्या है? क्या पूरा का पूरा किला सोने का था? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं दोस्तों। ये बहुत मजबूत और बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं कि समृद्ध जगह हुआ करता था दक्षिण भारत में, और उस पर दोस्तों इसने विजय प्राप्त किया था। ये इसका एक तरह से जो है सबसे प्रसिद्ध और आखिरी सबसे महत्वपूर्ण युद्ध रहा अकबर का। तो सोलह सौ एक में दोस्तों Asir Garh के किले पर दोस्तों युद्ध किया था और यहां पर Meer Bahadur आया, ठीक है। Meer Bahadur का नाम देखने को मिलता है, ठीक है, Meer Bahadur का नाम देखने को मिलता है Asir Garh में। इस समय शासन किसका चल रहा था? Meer Bahadur का शासन चल रहा था और Meer Bahadur से ये लड़ाई लड़ा जाता है, ठीक है। अच्छा, मालवा में देखिए कौन है दोस्तों? मालवा जो था, मालवा में पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने लड़ा था, वहां बाज बहादुर है। मैं क्यों आपको बता रहा हूं बार बार, इसलिए बता रहा हूं कि आप याद रखो, ठीक है। वहीं दोस्तों पीछे आपने अहमदनगर पढ़ा, क्या पढ़ा दोस्तों? अहमदनगर, अहमदनगर, ठीक है। अहमदनगर में दोस्तों कौन था? तो अहमदनगर में दोस्तों बहादुर शाह था। एक जैसे नाम है ना बहादुर शाह, एक जैसे नाम, इसलिए कंफ्यूजन ना हो, इसलिए आपको अलग अलग बता रहा हूं, बार बार बोल रहा हूं कि आप चीजों को याद रखिए, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है किसके शासनकाल में राजस्व प्राप्ति की Jabti Pranali दोस्तों प्रचलित थी। अब भाई किसके शासनकाल की बात करें, अकबर के शासनकाल की बात करें तो सिंपल सी बात है, उसी के शासनकाल में ये Jabti Pranali रही होगी, ठीक है, अकबर के शासनकाल में ही, ठीक है। और उसमें भू राजस्व के जनक के रूप में कौन जाने जाते हैं दोस्तों? तो Todarmal जाने जाते हैं। और Todarmal की जो भू राजस्व व्यवस्था थी वो देखने को मिलती है, तो आप आगे देखेंगे उससे भी संबंधित सवाल।
अकबर के शासनकाल में किसने 1580 ईस्वी में DahSala Bandobast को लागू किया था दोस्तों? तो Todarmal के द्वारा ही दोस्तों लागू किया गया, Todarmal के द्वारा दोस्तों ये 1580 में DahSala Bandobast, ये पूछता सवाल तो याद रखिएगा DahSala Bandobast ये राजा Todarmal के द्वारा लागू किया गया, जो कि अकबर के शासनकाल में थे, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा STUDY91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारी किताबें हैं। मैं कह रहा हूं केवल इतनी किताब नहीं, सैंपल के तौर पे दोस्तों आपको किताबें यहां दिखाई जा रही हैं, और भी बहुत सारी परीक्षाओं के लिए किताबें लॉन्च कर दी गई हैं। उन किताबों को आप हमारे वेबसाइट, हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से ले सकते हैं, या फिर अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो, जो भी सोशल साइट्स हैं वहां से भी जाकर आप ऑर्डर कर सकते हैं। कहीं कोई दिक्कत है, कहीं कोई परेशानी हो रही है, परचेज नहीं कर पा रहे हैं, कोई भी समस्या हो तो देखिए इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। बस भैया एक निवेदन है, संडे को कॉल नहीं उठेगी क्योंकि कोई स्टाफ नहीं रहता। मैं मैं थोड़ा सा अलग टाइप का आदमी, मैं चाहता तो संडे को भी संस्थान ओपन रख सकता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि जिंदगी को आराम से जीना चाहिए और आप भी अपनी जिंदगी को आराम से जिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि पूरा 24 घंटे, कुछ होते हैं ऐसे मोटिवेशन वाले कि जो कहते हैं कि दिन भर लगे रहो, अरे दिन भर लगे रहोगे ना तो एक हफ्ते के अंदर बोल जाओगे। अरे दिमाग को भी रिफ्रेश रखो, थोड़ा सा शांत रखो। सप्ताह में 7 दिन होता है ना, 6 दिन पढ़ाई करो मेहनत के साथ, 7वें दिन एंटरटेनमेंट बहुत जरूरी है। अगर आपने एंटरटेनमेंट नहीं किया ना तो आप कंटिन्यूटी के साथ नहीं पढ़ पाओगे। इसलिए जिंदगी में बहुत आवश्यक है थोड़ा सा एंटरटेनमेंट होना चाहिए, चाहे मूवी देख करके, चाहे बढ़िया खाना खा करके, चाहे बढ़िया से सो करके, या दोस्तों के साथ समय बिता कर, जैसे भी। बाबू सोना छोड़ देना, बाबू सोना की लत थोड़ी खराब होती है, बाकी कुछ भी करो बाबू सोना छोड़ करके, ठीक है। कुछ भी करो, ऐसा काम जरूर करो जिससे माँ बाप का नाम रोशन हो, नाक न कट जाए, ठीक है। इसलिए बाबू सोना से थोड़ा दूरी बनाना, बाकी सब कुछ सही होगा। तो संडे को हम थोड़ा सा छुट्टी रखते हैं और इस दिन कॉल नहीं पिक होती तो बहुत सारे बच्चे नाराज भी हो जाते हैं, सर हमने इतना कॉल किया कोई पिक नहीं करता। भैया ना पिक कर पाया ना पिक करेगा आगे कोई, तो संडे को कोई सेवा अवेलेबल नहीं है, एक चीज। दूसरी चीज, शाम को 7 बजे के बाद कोई सेवा अवेलेबल नहीं है, क्षमा चाहते हैं इसके लिए, ठीक है। आपके लिए ऑफिस टाइम है 10 से 7, 10 से 7 में कॉल करिए। कहीं कोई दिक्कत है, नहीं कॉल पिक हो पा रहा तो व्हाट्सएप एक मैसेज डाल दीजिए कि सर मैं बात करना चाहता हूं या मेरी ये समस्या है, कृपया करके समाधान दीजिए। देखिए आपको ऑटोमेटिक हम अपने तरफ से आपको कॉल करेंगे, घबराने परेशान होने की जरूरत नहीं। और एक चीज और, इधर भी बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, सर दूसरे दूसरे नंबरों से कॉल आ रहा है, वो लोग जो है पैसे मांग रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ये सब गलत बात है। देखो आप तो भरोसा रखना चाहिए ना, STUDY91 पर हो तो हमारे जो टेलीग्राम में जो हमारा अपना ऑफिशियल टेलीग्राम है, जो हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है या वेबसाइट एप्लीकेशन है, वहां पर जो नंबर दिए जा रहे हैं उस नंबर से अगर कॉल आता तभी समझो कि वो कॉल ऑथेंटिक है, वरना कोई और हमारे पास और नंबर नहीं, हमारे पास 10-20 नंबर होता तो हम यहाँ प्रेजेंट करते हैं ना कि भाई ये भी हमारा नंबर है, ठीक है। तो याद रखेगा ये हमारा मुख्य नंबर है जो हेल्पलाइन के तौर पर यूज किया जाता है, और एक और नंबर है 9191, आपने देखा होगा, ठीक है, शुरुआत में मैंने लगाया था, ठीक है, आप स्टार्टिंग में देख लेंगे तो वहां पर आपको मिल जाएगा। तो उस नंबर से जब कॉल जाए ना तभी आप हमसे संपर्क करिए, तभी मानिए कि STUDY91 से कॉल है, अन्यथा आपको बिलीव मत कीजिएगा, ठीक है। और किसी तरह के साजिश में मत फंसिए, ना ही STUDY91 इस तरह का कोई काम करता है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा अकबर ने पंद्रह ईस्वी में। अच्छा, जैसे सन आता ना दिमाग को बड़ा तेजी के साथ चलाना पड़ता है, ठीक है। पंद्रह सौ बयासी में क्या हो गया, लिख रहा है किसे राजकीय धर्म घोषित कर दिया था। अच्छा, अब राजकीय धर्म आ गया ना, तो मैं दो तीन चीजें आपको बता दूं। एक एक सवाल याद रखेगा, अकबर ने दास प्रथा कब समाप्त किया? दास प्रथा, दास प्रथा दोस्तों कब समाप्त किया? तो याद रखेगा पंद्रह सौ बासठ में। दूसरा याद रखेगा, हरम दल से मुक्त कब किया, स्वयं को हरम दल से मुक्त कब किया, यह भी दोस्तों पंद्रह सौ बासठ में। एक तीसरा सवाल याद रखेगा दोस्तों, तीर्थ यात्रा कर दोस्तों कब समाप्त किया, तीर्थ यात्रा कर, तो याद रखेगा पंद्रह सौ तिरसठ में, ठीक है। इसके बाद दोस्तों याद रखेगा Ibadat khana की स्थापना किसने किया, कब किया, Ibadat khana की स्थापना कब किया था, तो याद रखे दोस्तों पंद्रह सौ पचहत्तर में। एंट्री कब दिया दोस्तों, पंद्रह सौ अठहत्तर में, ठीक है। मजहर की दोस्तों घोषणा कब किया था, मजहर यानी अपने आप को सर्वोच्च घोषित कर दिया, ठीक है। मजहर की घोषणा के तहत अपने जो जो कुछ भी ये बताएगा या कहेगा वही सर्वमान्य होगा, ये था मजहर। और इसकी घोषणा कब होता है दोस्तों, तो पंद्रह सौ उन्यासी में। इतना सवाल दोस्तों याद रखेगा। अब देखिए क्या पूछ रहा दोस्तों कि पंद्रह सौ बयासी में किसे राजकीय धर्म घोषित कर दिया, तो याद रखेगा Din-E-Elahi को। किसे घोषित किया दोस्तों, <coughs> दीन ए Din-E-Elahi को राजकीय धर्म घोषित कर दिया। और Din-E-Elahi धर्म को अपनाने वाला पहला हिंदू व्यक्ति कौन था, तो बीरबल। बीरबल जो कि इसके मंत्री थे अकबर। बीरबल के चुटकुले बहुत सुना होगा आपने, बहुत कहानियां भी सुनी होंगी, तो याद रखेगा वही बीरबल हैं, ठीक है, उनको याद रखेगा। और उन्होंने सबसे पहले Din-E-Elahi धर्म को स्वीकार किया था जो कि अकबर के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। लिख रहा अकबर ने किसको कवि प्रिय की उपाधि दिया था, ठीक है। देखिए अब कवि प्रिय से याद आ गया दोस्तों, अकबर ने किसे Jagatguru ki Upadhi दिया था, जगत गुरु, Jagatguru ki Upadhi दोस्तों किसने दिया था, अकबर ने किसे दिया था, तो याद रखेगा यह उपाधि अकबर ने दिया था Hari Vijay Suri को। ये जैन आचार्य थे Hari Vijay Suri, Hari Vijay Suri को दोस्तों इसने कवि प्रिय की उपाधि दिया था। एक तो इसको याद रखेगा। मरियम उज्जमानी बताया था ये भी आपको, मरियम उज्जमानी, मरियम उज्जमानी की उपाधि दोस्तों किसने किसे दिया गया था, हरखाबाई को दिया गया था, हरखाबाई को दिया गया था, जिसे जोधाबाई भी कहा जाता है, ठीक है। इसी से पुत्र पैदा हुआ था अकबर का सलीम, वो भी याद रखेगा। अब पूछ रहा है कवि प्रिय की उपाधि किसे दिया गया था, तो कवि प्रिय की उपाधि अकबर ने दिया था बीरबल को। कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग हैं, लोग समझते कवि प्रिय में कुछ और कर दिया जाए, नहीं, याद रखेगा कवि प्रिय की उपाधि दोस्तों किसे दिया गया था, याद रखेंगे यहां पर बीरबल का नाम आता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार कौन थे, तो सबसे प्रसिद्ध संगीतकार जो Tansen जी है ना, वो अकबर के दरबार में रहते थे, और Tansen को कौन नहीं जानता। एक अकबर के नवरत्नों में दोस्तों Tansen शामिल थे, बीरबल भी शामिल थे, ठीक है। एक इनका नाम पूछ लेता दोस्तों, तो इनका नाम था पंडित Ramtanu Pandey. क्या नाम था दोस्तों, Ramtanu Pandey इनका नाम है। यह भी सवाल आप याद रखेंगे, परीक्षा में पूछता है कि Ramtanu Pandey किसका नाम था, तो Tansen का नाम था, ठीक है, यह भी आप याद रखेगा। अच्छा, इसी तरह से बीरबल का नाम भी भैया पूछ देता है, बीरबल का नाम तो क्या बताएंगे दोस्तों, बीरबल का नाम क्या है, याद रखेंगे बीरबल का नाम बताइए महेश दास। जी हाँ दोस्तों, महेश दास। बीरबल के बचपन का नाम क्या था, याद रखेगा बीरबल का नाम क्या था, महेश दास।
था, ये भी आप याद रखेंगे, ये भी नवरत्नों में से एक था। ठीक है, आगे देखिए, लिख रहा अकबर ने अपने नवरत्नों में से किसको कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दिया? जी हां दोस्तों, कंठाभरण वाणी विलास। ठीक है, अब जाहिर सी बात है उसे दिया होगा जिसका कंठ, जिसके राग बहुत अच्छे होंगे। तो Tansen जैसा और कोई था क्या उस जमाने में? कोई नहीं, न था ना आगे कोई हो पाया। याद रखेगा Tansen को ही इसने कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दिया था। अब जो मैंने पीछे बताया ना कवि प्रिय, कवि प्रिय आता ना तो लोग अंदाज लगाते हैं कि कवि प्रिय की उपाधि भी शायद Tansen को दिया गया होगा, नहीं, याद रखेगा कवि प्रिय की उपाधि किसे दिया गया था दोस्तों? ये बीरबल को दिया गया था। और कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि ये Tansen को दिया गया था। अच्छा, Tansen का जन्म दोस्तों कहां हुआ था? जन्म बताइए, Tansen का जन्म दोस्तों कहां हुआ था? याद रखेगा ग्वालियर में हुआ था। कहां हुआ था? इनका जन्म हुआ था ग्वालियर में। ठीक है, ग्वालियर में हुआ था, इसको भी याद रखेगा। अच्छा, Tansen के गुरु कौन थे? चलिए बताइए, Tansen के बचपन का नाम क्या था? बचपन का नाम तो बताया दोस्तों Ramtanu Pandey, पंडित Ramtanu Pandey. ठीक है, पंडित Ramtanu Pandey ये बचपन का नाम था। और Tansen के गुरु का नाम क्या था? हरिदास जी। इनके गुरु कौन थे दोस्तों? हरिदास जी थे। याद रखेगा हरिदास जी इनके गुरु थे। ठीक है, Tansen की प्रमुख कृतियां दोस्तों कौन कौन सी, क्या क्या गाया है? अब देखिए यहां पे क्या लिखा है, कंठाभरण वाणी विलास। तो इन्होंने बहुत सारे राग गाए हैं। इनकी प्रसिद्ध कृतियों में आता है Miyan ki Todi. क्या आता है दोस्तों? मियां की, Miyan ki Todi. ठीक है, टोढ़ी, चाहे टोढ़ी कहिए या टेढ़ी कहिए, ठीक है, टोढ़ी वैसे कहा जाता है। Miyan ki Malhar, Miyan ki Malhar. अच्छा, ये सब है क्या? ये सब दोस्तों अलग अलग टाइप के राग हैं, ठीक है, जो गाए जाते थे। ठीक है, मियां के मल्हार। और कौन था? मियां का सारंग, मियां का सारंग। ऐसे बहुत सारी कृतियां दोस्तों याद रखेंगे, ये Tansen जी की प्रसिद्ध कृतियां हैं, यहां से भी सवाल आता ही आता है। ठीक है, आगे बढ़िए, लिख रहा अकबर के दरबार में प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे? पेंटिंग बनाने वाले, पेंटर, बताइए जल्दी से, प्रसिद्ध चित्रकार अकबर के जमाने में कौन था? अच्छा, अकबर के जो पिता हुमायूं थे ना, उनको भी चित्रकारी से बड़ा लगाव था और अकबर को भी चित्रकारी से बड़ा लगाव रहा है। यहां पर दोस्तों किसका नाम आता है? जब कभी ये सवाल आए ना तो याद रखेगा एक ही व्यक्ति का नाम, Abdussamad. क्या नाम था दोस्तों? Abdussamad. ये प्रसिद्ध चित्रकार था जो कि अकबर के राज दरबार में रहता था। ठीक है, कौन सी प्रथा अकबर की शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता थी? ये थोड़ा सा डिफिकल्ट सवाल कर दिया भाई। कौन सी प्रथा, अच्छा, अकबर की शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता थी? भाई जैसे Todarmal ने जो राजस्व प्रथा बनाया, व्यवस्था बनाया, वो भी था, जो दहसाला प्रथा था वो भी था, जो मनसबदारी व्यवस्था चल रही थी वो भी थी। लिख लीजिए यहां सब लिख लीजिए। ठीक है, तो एक तो दहसाला लिख लीजिए, दहसाला ये भी इंपॉर्टेंट है।
एक मनसबदारी लिख लीजिए, मनसबदारी लिख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। और, और भी ऐसे बहुत सारी प्रथाएं रही अकबर के बीच में, अकबर के द्वारा चलाई गई। जैसे अकबर का जो Din-E-Elahi था, ये भी एक विशेषता रही है, Din-E-Elahi. अकबर ने अपना एक नया धर्म चलाया था, अपना एक अनुवाद विभाग बनाया था, ये सभी चीजें इंपॉर्टेंट है। तो पता नहीं ऑप्शन में क्या दे दे परीक्षा में, और ये इस तरह के सवाल नहीं आने चाहिए। थोड़ा सा ये मुझे लगता है बनाने में सवाल त्रुटि हो गई है, ठीक है, मैं ध्यान नहीं दे पाया इस सवाल में, या तो कुछ पॉइंट्स यहाँ पे मिस हो रहा है, ठीक है। सवाल ऐसे होना चाहिए कि एक बार में उत्तर निकल जाए, है कि नहीं। यहाँ पे सवाल थोड़ा सा मिस हो रहा है। चलिए ये सब याद रखेगा, परीक्षा में इसी में से कोई एक ऑप्शन दे देगा आपके सामने। लिख रहा है कौन सी प्रसिद्ध सूफी संत, कौन सी नहीं, कौन प्रसिद्ध सूफी संत अकबर के समकालीन थे? अरे ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, शेख Salim Chishti. कौन है दोस्तों? शेख Salim Chishti. इन्हीं का आशीर्वाद तो लेकर के अकबर गया था कहां पर? अजमेर निकला था। किसको, किसका दर्शन करने? तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह पर गया था दर्शन करने के लिए, और वहीं से फिर दोस्तों उसको आशीर्वाद मिलता है और तभी अकबर को पुत्र पैदा होता है। इन्हीं से प्रभावित होकर के अकबर ने अपने पुत्र का नाम भी सलीम रख लिया, जो आगे चल के जहांगीर के नाम से जाना गया, ठीक है, उसको भी याद रखेगा। आगे बढ़िए, लिख रहा अकबर ने किस सिख गुरु को 500 बीघा की जमीन प्रदान की? हमको लगता है, मुझे लगता है दोस्तों सिख गुरुओं के साथ दोस्तों अकबर एक आखिरी मुगल शासक था जिसके साथ अच्छा संबंध रहा। बाकी अगर जहांगीर की बात करें, चाहे उसके पुत्र शाहजहां की बात करें, चाहे औरंगजेब की बात करें, या फिर आगे उत्तरवर्ती मुगल शासकों की बात करें, लगातार लड़ाइयां चलती रहीं और सभी ने सिख गुरुओं को दोस्तों बहुत परेशान किया और कईयों ने तो दोस्तों मृत्युदंड भी दे दिया, ठीक है, ये आप जानते होंगे। और लंबी लड़ाई लड़ी मुगलों और सिखों के बीच में। तो अकबर ने किस सिख गुरु को 500 बीघा जमीन दिया था दोस्तों? तो Guru Ram Das को दिया था। किसे दिया था? Guru Ram Das को दिया था। और इसी जमीन पर दोस्तों आगे चल के अमृतसर नामक जो नगर बसाया गया दोस्तों, उस नगर को भी दोस्तों इन्होंने बसाया है, ठीक है, तो उसी जमीन पर, ठीक है। तो सवाल ये भी आ सकता है कि अमृतसर नगर जो है, अमृतसर नगर ये आ, किस जमीन पर बसाया, जो है बसाया गया या किसने बसाया? तो Guru Ram Das ने बसाया था, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा अकबरनामा की रचना दोस्तों किसने किया? अकबरनामा, अच्छा सवाल दोस्तों, अकबरनामा की रचना किया है Abul Fazal ने। Abul Fazal ने दोस्तों अकबरनामा की रचना किया है, याद रखेगा। Abul Fazal को ही अकबर ने भेजा था जहांगीर को मनाने के लिए। जहांगीर गुस्सा होकर इलाहाबाद के किले में आ गया था। फाउंडेशन बैच में ये सब चर्चा बड़ा मजेदार होता है, ठीक है। क्या हुआ था, कुछ ऐसी बातें हुई थी कि जहांगीर गुस्सा करके चला आया कहां पर, इलाहाबाद के किले में, और उसको मनाने के लिए अकबर ने अपने सबसे प्रिय मित्र, ये अकबर का मित्र भी था, अकबर का दरबारी इतिहासकार भी था, और इसी ने अकबरनामा की रचना भी किया है, ठीक है। इसको भेजता है कि जाओ किसी तरह समझा बुझा कर लाओ जहांगीर को, और ये आता है तो जहांगीर को लगता है कि लगता है मुझे गिरफ्तार करने आ रहा है, कैद करने आ रहा है, इसीलिए जहांगीर ने Abul Fazal की हत्या करवा दी। ये बात बड़ी नागवार गुजरी अब बाद में अकबर को, क्योंकि अकबर का ये दरबारी इतिहासकार होने के साथ साथ ये प्रिय मित्र भी था। इसी का भाई फैजी है जिसने कई ग्रंथों का भी अनुवाद किया है, तो इसे भी याद रखेगा, ठीक है। फिलहाल अकबरनामा याद रखेगा। लिख रहा है कि इसने बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया है। जी हाँ दोस्तों, बाबरनामा की रचना स्वयं बाबर ने किया था, स्वयं स्वयं बाबर ने रचना किया दोस्तों, बाबर द्वारा रचित स्वयं बाबर द्वारा रचित है, याद रखेगा। लेकिन यहां पर आपसे पूछ रहा दोस्तों कि अनुवाद किसने किया है, तो अनुवाद दोस्तों अब्दुल रहीम खान खाना ने किसने किया है, किसने किया है? अब्दुल रहीम, अब्दुल रहीम खान खाना। अच्छा, आपको पता है अब्दुल रहीम खान खाना कौन थे दोस्तों? आपने सुना था अकबर के संरक्षक के बारे में, बैरम खां के बारे में, जिसके साथ मिलकर अकबर ने पानीपत की द्वितीय लड़ाई को लड़ा था और जीता भी था। आगे चल के मक्का की यात्रा के दौरान दोस्तों मुबारक खां ने जो हत्या कर दिया बैरम खां की, और बैरम खां का ही पुत्र था दोस्तों अब्दुल रहीम खान खाना। इसको आगे चल करके अकबर ने पाल पोस कर बड़ा किया। अकबर के ही समकालीन था, उसी के एज ग्रुप का था, ठीक है, तो उसको बड़ा किया गया और इसके बाद अकबर ने इन्हें नवरत्नों में भी शामिल किया, ठीक है। तो अब्दुल रहीम खान खाना ने बाबरनामा का दोस्तों फारसी में अनुवाद किया है। इतना ही नहीं दोस्तों, इन्होंने बहुत सारी किताबों का अनुवाद किया। अनुवाद करने में दोस्तों इनका बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा है, ठीक है। अकबर ने किसको Amir-Ul-Umra ki Upadhi दिया था? यह सवाल मैंने शुरुआत में पूछा था कि Amir-Ul-Umra ki Upadhi किसने दिया था, तो आपने पता होगा भारमल के बारे में, ठीक है। वहीं पर थे दोस्तों Bhagwan Das भी, ठीक है। तो Bhagwan Das इन्हीं के यहाँ रहते थे और Bhagwan Das को ही इन्होंने उपाधि दिया था, किसकी? Amir-Ul-Umra ki Upadhi, ठीक है। कह रहा किस मुगल शासक ने अनुवाद लिखे गए यहां पर, अनुवाद, ठीक है, सही करिए। किस मुगल शासक ने अनुवाद विभाग की स्थापना किया था, ट्रांसलेशन विभाग बनाया था? तो याद रखिएगा अकबर ने ही बनाया था। जब अकबर ने दोस्तों Ibadat khana बनाया ना, तो Ibadat khana को बनाया तो 1575 में, और बाद में 1578 में छूट दे दिया कि सभी धर्मों के लोग वहां आकर के अपना इबादत कर सकते हैं। फिर उसकी रुचि जाग गई कि दूसरे दूसरे धर्मों की किताबों में क्या लिखा है, इसीलिए उन किताबों को लेकर के उन्हें अनुवाद करना शुरू किया अकबर ने, और यहां पर बनाया अनुवाद विभाग। ये जो Abul Fazal था पीछे दरबारी इतिहासकार, उसने भी कई किताबों का अनुवाद किया, और जो उसका भाई फैजी था उसने भी किया, अब्दुल रहीम खान खान ने भी किया। तो कई ऐसे लोग रहे जो जिन्होंने लगातार जो है अनुवाद किया। अकबर को दोस्तों कहां दफनाया गया? जब अकबर की मृत्यु होती तो कहां दफनाया गया? याद रखेगा एक स्थान है सिकंदरा, याद रखेगा एक स्थान है सिकंदरा, सिकंदरा में दफनाया गया। अकबर की मृत्यु दोस्तों कब हुआ था? तो याद रखेगा 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु हुई है। सिकंदरा नामक स्थान पर दोस्तों इसे दफनाया गया। ये आगरा के निकट है सिकंदरा, इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो आज का सेशन यही समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा। देखिए बड़ा छोटी क्लास रखने की कोशिश करता हूं, बट बातचीत करते करते थोड़ी क्लास लंबी हो जाती है। मुझे लगता है कि फिर भी आपको कोई आपत्ति नहीं होगी, ठीक है। तो आज का सेशन यही समाप्त होता है दोस्तों, मिलते हैं अगले लेक्चर में। ध्यान दीजिएगा बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो पूरी तरह से यूट्यूब पर पढ़ा दिए गए, हमारे हैंड रिटन नोट्स उसके अवेलेबल हैं और किताबें भी दोस्तों आ चुकी हैं। एक मौका दीजिए, जुड़िए हमारे साथ, हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़िए, ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह किताबें अवेलेबल हैं। STUDY91 की किताबों को लीजिए और पढ़ना शुरू करिए। देखिए लोगों से हटकर मैटर मिलेगा। अगर आप ईमानदारी के साथ पढ़ेंगे निश्चित रूप से, निश्चित रूप से दोस्तों मैटर आपको नया मिलेगा, बेहतरीन मिलेगा, आपका दिल खुश हो जाएगा। कोई भी किताब लेकर देखिए, क्योंकि हम किताबों पर काम करते हैं, एक एक लाइन लिखते हैं।
आप विश्वास कीजिए मैं आपको दिखा नहीं पाता, वरना आप हमारे साथ होते तो आप देखते कि कितनी मेहनत की जाती किताबों पर, आप देखकर हैरान हो जाते। इसीलिए आजकल यूट्यूब पर और बाकी जगह पे क्लासेस कम हो पा रही हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि एक बार किताबें अपने पास हो जाएं तो किताबों के माध्यम से आपकी तैयारी और भी ज़्यादा बेहतर हो पाएगी। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन फिलहाल यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.